हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने जा रहा हूँ IGNOU के ऑनलाइन MCA प्रोग्राम के बारे में। जनरली स्टूडेंट्स को पता है IGNOU का MCA जो कि डिस्टेंस लर्निंग के थ्रू होता है उसके बारे में, लेकिन ये जो MCAOL का प्रोग्राम है ये रिसेंटली लॉन्च किया है IGNOU ने 2022 में। तो इसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स को नहीं पता है। तो मैं यहाँ पर अभी कंप्लीट डिटेल में इस कोर्स के बारे में बताऊंगा कि एलिजिबिलिटी क्या होगा, मीडियम क्या होगा, इसका ड्यूरेशन और फीस स्ट्रक्चर क्या होगा, या इसके लिए आपको किसको कांटेक्ट करना है, यानी आपका प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर क्या होगा। और अभी डिस्टिंक्शन भी बताऊंगा कि ये जो ODL है और ये जो ऑनलाइन दोनों कोर्स है इनमें क्या डिफरेंस है और किस तरीके से ये दोनों एक दूसरे से अलग हैं, डिफरेंट है। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जो IGNOU है ये एक ओपन यूनिवर्सिटी है। तो इसमें जो अभी तक जो कोर्सेस प्रोवाइड किए जा रहे थे यूनिवर्सिटी की तरफ से, IGNOU की तरफ से, वो थे डिस्टेंस लर्निंग मोड के। डिस्टेंस लर्निंग का ये मतलब है दोस्तों कि आपको एक मतलब आपको एक प्रोवाइड किया जाता है, स्टडी सेंटर अलॉट किया जाता है, ठीक है। वहाँ पर आपको संडे सैटरडे को विजिट करना होता है, बस दो दिन, और इन दो दिनों में आपकी वहाँ क्लासेस होती हैं। इसके अलावा जो आपका Assignment है वो भी ऑफलाइन सबमिट होता है, या आपका टीचर के साथ इंटरेक्शन, प्रोजेक्ट, इंटर्नशिप रिपोर्ट या किसी भी टाइप का कोई भी रिपोर्ट हो, वो सभी ऑफलाइन सबमिट होते हैं। अभी को नहीं लेंगे हम, जो ये कोरोना पीरियड चल रहा है इसमें ऑनलाइन हो गया है ये Assignment और प्रोजेक्ट वगैरह। लेकिन जनरली क्या है, डिस्टेंस लर्निंग मोड में, जिसको बोलते हैं ODL, ओपन डिस्टेंस लर्निंग, इसमें क्या है कि स्टूडेंट को संडे सैटरडे को विजिट करना पड़ता है स्टडी सेंटर पर, और वहाँ पर उनकी क्लासेस होती हैं, जो कि ये चला आ रहा था। लेकिन जब से ये कोरोना पीरियड आया तब से क्या है कि ऑनलाइन पर हमारी जो डिपेंडेंस है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है। जो ऑनलाइन कोर्सेस है उनकी डिमांड बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है, और इसी डिमांड को देखते हुए IGNOU ने इस साल बहुत सारे मतलब कोर्सेज जो हैं ऑनलाइन ऑफर किए हैं, ऑनलाइन लॉन्च किए हैं। अब देखिए ऑनलाइन के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि ये ऑनलाइन प्रोग्राम, ऑनलाइन कोर्सेज है क्या IGNOU के। सेम वही चीज़ है जो ODL में है, बस डिफरेंस इतना है कि आपको जो मतलब पढ़ाई के लिए आपको मतलब कहीं जाना नहीं पड़-, पड़ेगा, क्लासेस लेने के लिए आपको फिजिकली कहीं किसी स्टडी सेंटर पर विजिट नहीं करना पड़ेगा। IGNOU आपको रिकॉर्डेड लेक्चर या फिर लाइव सेशन जो भी होंगे वो एक प्लेटफॉर्म पर अवेल करवाएगा, वहाँ पर आपको प्रोवाइड करेगा। और उसी प्लेटफॉर्म पे, प्लेटफॉर्म का मतलब है एक वेबसाइट होगी जहाँ पर आप अपने टीचर से इंटरेक्ट करोगे, वहाँ पर ही आपकी क्लासेस होंगी, आपको कहीं भी नहीं जाना पड़ेगा। आप किसी भी प्रोफेशन में हैं, मतलब कोई भी काम कर रहे हैं, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होगी आपके लर्निंग में। फ्लेक्सिबिलिटी इन द सेंस कि मतलब आप जब चाहें तब उस कोर्स को देख सकते हैं, उसके वीडियो को देख सकते हैं और अपना मतलब सब्जेक्ट कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक प्लस पॉइंट है इस मतलब ऑनलाइन कोर्सेज़ के। तो आपको पता होगा कि मास्टर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन जो MCA का कोर्स है ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव कोर्स है बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए। लेकिन IGNOU ने मतलब इसमें एक और नया सेगमेंट जोड़ दिया है MCAOL, यानी कि master of computer application online. इसमें आपको घर बैठे MCA की डिग्री मिलेगी। सिंपली आपको क्या करना पड़ेगा, पढ़ाई करनी पड़ेगी और पढ़ाई करने के बाद जो IGNOU का एग्ज़ाम है वो देना पड़ेगा आपको, ठीक है। मैं यहाँ पर बताना चाहता हूँ दोस्तों, एग्ज़ाम रिटर्न ही होंगे, एग्ज़ाम ऑनलाइन नहीं होंगे, ठीक है। आप ये दिमाग में नहीं बैठा कर रखना है कि मतलब ऑनलाइन कोर्स है तो ऑनलाइन एग्ज़ाम भी होंगे, नहीं, ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होंगे, ऑफलाइन एग्ज़ाम होंगे। तो I hope कि आपको एक थोड़ा आइडिया मिल गया है कि कैसे ये सिस्टम काम कर रहा है ऑनलाइन कोर्सेज के। इसके अलावा देखिए एलिजिबिलिटी मीडियम जो है सिंपल है, मतलब जो MCA के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं उनको पता होगा कि MCA वही बंदा कर सकता है जिसने मतलब अपनी BCA यानी कि बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन या BSc की डिग्री कंप्लीट कर रखी है, या बैचलर की डिग्री है उसके पास कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग में, ठीक है, और एटलीस्ट 50% मार्क्स होने चाहिए उसके बैचलर डिग्री में, उसके ग्रेजुएशन के डिग्री में। 45% मार्क्स चाहिए उन कैंडिडेट्स के लिए जो रिजर्व कैटेगरी से हैं। रिजर्व कैटेगरी हमारी S T, S C, O B C, E W S है, ठीक है। इसके अलावा मतलब अगर किसी ने बैचलर डिग्री ले रखा है 3 साल का किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से और एटलीस्ट 50% मार्क्स आ रखे हैं बैचलर डिग्री में, और मतलब उस कैंडिडेट के पास mathematics as a one subject था 10+2 में यानी कि ट्वेल्थ क्लास में या ग्रेजुएशन लेवल में, तो वो भी मतलब इस, अ, MCA प्रोग्राम में मतलब इनरोल कर सकता है, एडमिशन ले सकता है। एक तो जो BCA और BSc वाले हैं वो तो ले ही सकते हैं, ठीक है, या किन्हीं, किसी ने कंप्यूटर साइंस से कोई मतलब ग्रेजुएशन किया है वो भी ले सकता है। इसके अलावा अगर किसी ने मतलब बैचलर डिग्री कहीं कोई भी सब्जेक्ट से किया है, नो मैटर उसने कॉमर्स से किया है, आर्ट्स से किया है या साइंस से किया है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हाँ उसके पास मैथमेटिक्स एज अ सब्जेक्ट रहा हो ट्वेल्थ क्लास में या ग्रेजुएशन में, वो भी ले सकता है। इसके अलावा मतलब, अ, जो स्टूडेंट है ये वाले जिन्होंने मतलब बैचलर डिग्री है जिनके पास और बस मैथमेटिक्स उनके पास एज अ सब्जेक्ट था, उनको दो कोर्स जो कि M C S two zero one programming in C and Python and M C S two zero eight data structure and algorithm, मतलब ये कोर्सेस उन्होंने कंप्लीट कर रखा है तभी वो इनरोल कर पाएंगे। यहाँ पर लिखा है ना, in addition this student are required to register and successfully complete two bridge courses namely M C S zero, M C S two zero one and M C S two zero eight of the IGNOU along with master of computer application and program. मतलब कि अगर आपने अपनी ग्रेजुएशन नो मैटर किसी भी सब्जेक्ट से कर रखी है, आर्ट्स से, साइंस से, कॉमर्स से, और आपके पास ट्वेल्थ क्लास या ग्रेजुएशन में mathematics as a one subject था, तो आप MCA में इनरोल कर सकते हो, एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। लेकिन मतलब इसके अलावा MCA के अलावा दो और कोर्स आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे IGNOU के साथ ही कंप्यूटर एप्लीकेशन प्रोग्राम में, वो है MCS 201 और MCS 208, ठीक है। तो I hope कि एलिजिबिलिटी आपको पता चल गया होगा। ड्यूरेशन एंड फी स्ट्रक्चर देख लेते हैं। ड्यूरेशन आपको पता है M C S, MCA एक मतलब, अ, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल का कोर्स है तो दो साल का है, ठीक है। इसके अलावा जो मैक्सिमम टाइम पीरियड इसमें IGNOU आपको देता है वो चार साल का देता है। फी स्ट्रक्चर क्या है इसमें, मतलब बारह हज़ार पर सेमेस्टर है, दो हज़ार पर कोर्स आपको ये पड़ेगा, ठीक है। Exam fee is not included in fee structure, it will be decided by the university. मतलब जब आप एग्जाम दोगे उसके लिए आपको अलग से आपसे पैसे लिए जाएंगे, ये कोर्स में इंक्लूड नहीं होगा, ठीक है। तो ये था इंडियन स्टूडेंट के लिए। इंटरनेशनल के लिए अभी आप देख सकते हैं, ठीक है, ये इंटरनेशनल के लिए है, सार्क और नॉन सार्क स्टूडेंट्स के लिए। तो मतलब मुझे तो अभी ये लगता है कि ये वीडियो इंडियन लोग देख रहे हैं तो ज़्यादा मैं इंडियन यहाँ पर इसी पे मैंने फोकस किया, ठीक है। तो आपको क्लियर है कि ड्यूरेशन एंड फी स्ट्रक्चर क्या है। अब देखिए प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर क्या है, मतलब कि आपको नहीं समझ में आ रहा कि मतलब मैंने जो बताया आपको डिटेल, इसके अलावा भी और कुछ जानना है तो आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हो। डॉक्टर अक्षय कुमार हैं जो कि school of computer and information science के हेड हैं IGNOU के, ठीक है। इनका यहाँ पर एक ईमेल आईडी है M C A at the rate IGNOU dot A C dot in. इसके अलावा यहाँ पर फ़ोन नंबर भी दिया हुआ है, आप देखकर लिख सकते हैं। ये देखिए ये कोर्स स्ट्रक्चर है आपका, ठीक है। कोर्स स्ट्रक्चर में आप design and analysis of algorithm, discrete mathematics, software engineering, professional skill and ethics, security and cyber law, D A A and web designing lab, software engineering lab, data communication and computer network, object oriented analysis and design, web technology, data warehousing and data mining, O O A D and web technology lab, computer network and data mining lab, artificial intelligence and machine learning, accountancy and financial management, data science and big science big data, cloud computing and I O T, internet of thing, A I and machine learning lab, cloud and data science lab, digital image processing and computer vision, mobile computing and project. ये मतलब आपके सब्जेक्ट रहेंगे, ये इनको पढ़ना होगा, ठीक है। यहाँ पर ये फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर और थर्ड फोर्थ सेमेस्टर सबके यहाँ पर सब्जेक्ट दिए हुए हैं। तो I hope दोस्तों कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि IGNOU का ऑनलाइन MCA प्रोग्राम क्या है। बहुत ही मतलब उन लोगों के लिए ज़्यादा बेटर है। मैं आपको एक क्लियर यहाँ पर और बात बताना चाहता हूँ जो नॉर्मली किसी को मतलब नहीं पता चलता और ना ही बताया जाता है। IGNOU उन स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है और बहुत ही ज़्यादा मतलब कहूँगा एक अच्छा प्लेटफॉर्म है उनके मतलब करियर ग्रोथ के लिए और उनकी टैलेंट को और अच्छा बनाने के लिए जो ऑलरेडी प्रोफेशन में है। एक्चुअली क्या है कि मतलब अगर आप एक प्रोफेशन में हैं तो आप चीज़ों को डील कर रहे हैं, मतलब प्रैक्टिकली डील कर रहे हैं, तो आपको नो how है कि कैसे चीज़ों को मतलब समझा जाता है, आपके पास आइडिया है प्रैक्टिकल मतलब इम्प्लीमेंटेशन के लिए। लेकिन जब आप एक और मतलब ये वैल्यू एडिशन होगा, मतलब जो आप कोर्स करोगे ये MCA का, तो आपके लिए एक वैल्यू एडिशन होगा, आपको पता चलेगा और आपको एक डिग्री मिलेगी और इस डिग्री को आप अप्लाई कर सकते हो अपने मतलब फ्यूचर ग्रोथ के लिए किसी भी कंपनी में हो, वहाँ पर आप मतलब इसको दिखाकर आप प्रमोशन ले सकते हो, तो उन लोगों के लिए ज़्यादा हेल्पफुल है जो ऑलरेडी प्रोफेशन में है। मतलब मैं ये रिकमेंड करूँगा कि जो स्टूडेंट मतलब एमसीए स्क्रैच से करना चाहता है, मतलब अभी वो नया स्टूडेंट है और उसने बीसीए एक रेगुलर कॉलेज से किया है, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि एमसीए भी उसको रेगुलर से ही करना चाहिए, ठीक है। ये थोड़ा उसके लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगा, लेकिन अगर ऑलरेडी कोई प्रोफेशन में है, प्रैक्टिकल चीज़ कर रहा है, कंपनी में है, बस उसको डिग्री चाहिए अपने फ्यूचर प्रमोशंस के लिए, तो मैं ये रिकमेंड करूँगा कि ज़रूर उसको करना चाहिए, ठीक है। तो ऑनलाइन प्रोग्राम उन्हीं के लिए है जो ऑलरेडी प्रोफेशन में है, मतलब सबके लिए है, लेकिन ज़्यादा हेल्प किसको करेगा मैं वो बता रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको एक मतलब एनालिसिस बता रहा हूँ कि जो ऑलरेडी ट्रेंड में चल रहा है वो मैं चीज़ बता रहा हूँ। तो अगर फिर भी कोर्स से रिलेटेड आपको कोई भी इंक्वायरी है, कुछ भी पूछना है, तो आप मुझसे टेलीग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हो। सिंपली आपको सर्च करना है टेलीग्राम में IGNOU BABA जी, ठीक है। जो सबसे टॉप पे ग्रुप आएगा उसको मतलब ओपन कीजिए और ज्वाइन कीजिए। आप मुझसे वहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट हैं, बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप भी पूछ सकते हो कोर्स से रिलेटेड, आपको तुरंत रिप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। टेंशन की कोई बात नहीं है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। इसे सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, इसको लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सबको पता चल सके। Thank you very much.